आजकल आप लोग देख रहे होंगे हमारे देश में एक मुद्दा खत्म नहीं होता है हिंदू मुस्लिम मंदिर मस्जिद का, और दूसरा मुद्दा शुरू हो जाता है, वो सामने आ जाता है। अभी हाल ही में क्या हुआ है कि ताजमहल को लेकर एक पीआईएल दाखिल की गई है और पीआईएल में कहा गया है कि यहाँ जो बंद कमरे पड़े हुए हैं उन्हें खुलवाकर जांच की जाए। और कहा जा रहा है कई विद्वानों के द्वारा, कई ऐसे लोग हैं जिनके द्वारा कहा जा रहा है कि यहाँ असल में ताजमहल है ही नहीं है, ये तेजो महालय है, यानी कि यहाँ सिर्फ भगवान का मंदिर हुआ करता था, सिर्फ भगवान के मंदिर को तोड़कर ये ताजमहल बनाया गया है। तो इसकी पूरी कहानी क्या है, एक इतिहासकार हैं जिन्होंने आप देखिए इस इस तरह के कई मुद्दों को जन्म दिया, उन पर भी हम लोग बात करेंगे। इन जो बंद कमरे पड़े हुए हैं उस पर भी बात कर लेंगे। और जिस व्यक्ति ने ये पीआईएल दाखिल की हुई है, और आपने देखा है कि इलाहाबाद हाईकोर्ट की लखनऊ बेंच ने उस व्यक्ति को फटकार भी लगाई हुई है और आप देखिए डांट भी लगाई हुई है और तीखी टिप्पणी की हुई है। तो उस व्यक्ति के बारे में भी बात कर लेंगे कि आखिर इसने किन मुद्दों को ध्यान में रखते हुए ये पीआईएल दाखिल की हुई थी। आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने देख, देख भी रहे हैं ताजमहल, और आप देखिए कि हर साल लाखों लोग यहाँ आते हैं और हमारे पर्यटन में एक अच्छा आप देखिए स्थान है। और आप लोगों को मालूम है कि हमारी अर्थव्यवस्था में पर्यटन क्षेत्र का एक बहुत बड़ा योगदान है। और आप देखेंगे एक बार आप लोग हमारा प्यारा भारत देख लीजिए, इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आप देखिए कि ये हमारी प्यारी पृथ्वी है और ये हमारा प्यारा भारत है। इसमें आप लोग उत्तर प्रदेश चले जाइए, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि ये सभी मुद्दे, चाहे अयोध्या का मामला हो, बनारस का मामला हो, मथुरा का मामला हो या आगरा का मामला हो, ये सभी आपके कहाँ से आए हुए हैं, उत्तर प्रदेश के ही हैं। और वैसे भी उत्तर प्रदेश राजनीति की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। और आप सभी जानते हैं कि 403 यहाँ विधानसभा में सीटें हैं, 100 आपकी विधान परिषद में सीटें हैं, राज्यसभा में इकतीस सीटें हैं, लोकसभा में 80 सीटें हैं। और इसीलिए आप देखते हैं कि इस तरह के जो मंदिर मस्जिद के मुद्दे रहते हैं हिंदू मुस्लिम के, ये धार्मिक और सामाजिक मुद्दे कम रहते हैं और राजनीतिक मुद्दे ज़्यादा हो जाते हैं। और यहाँ आप देखेंगे आपको बनारस देखने को मिल जाएगा। और आप देखेंगे अगर आप लोग देखना चाहें तो यहाँ आप लोगों को फैजाबाद, यानी कि कहने का मतलब क्या है, ये आपका फैजाबाद है और यहाँ आपको अयोध्या देखने को मिल जाएगा। क्या देखने को मिल जाएगा? अयोध्या देखने को मिल जाएगा। अब आप सभी जानते हैं कि इस पर फैसला हो चुका है और भगवान श्री राम का भव्य मंदिर बनाया जा रहा है। यहाँ देखिए आपका मथुरा है और ये आप देखेंगे आगरा आपको देखने को मिल जाएगा, जहाँ ताजमहल की बात होने लगी है।
अगर हम लोग ताजमहल के इतिहास की बात करें, जिस पर पूरी आप देखिए विवाद खड़ा हुआ है, ताजमहल भारतीय शहर भारतीय शहर आगरा में यमुना नदी के दक्षिणी तट पर एक हाथी दांत सफेद संगमरमर का मकबरा है। इसे 1632 में मुगल सम्राट शाहजहां ने के द्वारा अपनी पसंदीदा पत्नी मुमताज महल की की मकबरे के लिए शुरू किया गया था। कहने का सीधा सा मतलब आप लोग समझिए, इस ताजमहल को किसने बनवाया था? शाहजहां ने, अपनी महबूबा मुमताज महल की याद में एक तरह से। मकबरा आप देखेंगे सत्रह हेक्टेयर में, यानी कि बयालीस एकड़ परिसर का केंद्र बिंदु है, जिसमें एक मस्जिद और एक गेस्ट हाउस भी है और उसे इसे तीन तरफ एक अनियंत्रित दीवार से घिरा हुआ औपचारिक उद्यान में स्थापित किया गया है। और आप देखेंगे कि मकबरे का निर्माण अनिवार्य रूप से 1643 में पूरा किया गया था, लेकिन जो अन्य परियोजनाएं थी इन्हें 10 वर्षों तक और समय लगा था। और आप देखेंगे पूरा ताजमहल सोलह सौ तिरपन में लगभग 32 मिलियन रुपए होने की अनुमानित लागत से लागत से उस समय पूरा किया गया था। और ऐसा माना जाता है कि देखिए इसमें कई हजार मजदूरों ने काम किया था और उस्ताद अहमद लाहौरी ने इसे एक तरह से अदा लिए के लिए अदालत के वास्तुकार नेतृत्व में आर्किटेक्ट के बोर्ड के मार्गदर्शन में इसे बनवाया गया था। और ताजमहल को आप देखेंगे उन्नीस सौ तिरासी में यूनेस्को की विश्व विरासत स्थल के रूप में नामित किया गया था। और भारत में मुस्लिम कला का गहना और गहरा और दुनिया की विरासत की सार्वभौमिक प्रशंसनीय कृतियों में से एक है। इसे कई लोगों ने मुमताज वास्तुकला का सर्वोत्तम उदाहरण और भारत के समृद्ध इतिहास का प्रतीक माना है। और आप देखेंगे 2007 में इसे विश्व के सात नए आश्चर्य पहल का विजेता भी घोषित किया गया था। सात अजूबों में भी अजूबों में भी ताजमहल को शामिल किया गया है। एक लेखक थे देखिए, और इन्हें इतिहासकार भी कई लोग मानने से एक तरह विवाद बना हुआ है, कई लोग इन्हें इतिहासकार मानते ही नहीं है। तो ताजमहल को लेकर ये विवाद नया नहीं है। हिंदू संगठन दावा करते रहे कि ताजमहल से पहले यहाँ शिव मंदिर था और जिसे तेजो महालय नाम से जाना जाता था। दरअसल ताजमहल का तेजो महालय नाम सबसे पहले एक मराठी किताब से आया था और इसके लेखक पी एन ओक ने 1960 से 1970 के दशक में ताजमहल और फतेहपुर सीकरी और लाल किले को लेकर कई विवादास्पद किताबें लिखी थी। और ओक ने किताब Taj Mahal the true story में ताजमहल की जगह शिव मंदिर होने की बात कही थी। और ओक ने अपनी किताब में दावा किया था कि यहाँ यह स्मारक 1155 में बना था और यानी मुगलों के शासन से दशकों पहले इसे बनाया गया था। उन्होंने कहा था कि ताजमहल का नाम पहले शिव मंदिर के नाम पर तेजो महालय हुआ करता था। और अब आप लोग कहेंगे कि ये पी एन ओक कौन थे, तो पुरुषोत्तम नागेश ओक ओक और पीएन ओक एक पत्रकार और इतिहास लेखक थे। वे हिंदू विचारधारा इतिहास के पुनर्लेखन के लिए जाने जाते हैं और उन्होंने ताजमहल एक शिव मंदिर, फतेहपुर सीकरी को एक हिंदू नगर आदि किताबें लिखी। और इंदौर में जन्मे ओक के पास एमए और एलएल की डिग्री थी। वे लंबे समय तक पुणे के फर्गूसियन कॉलेज में प्रोफेसर भी रहे। हालांकि द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान उन्होंने सेना ज्वाइन की थी और ताजमहल के अलावा ओक ने काबा पर भी अपनी किताब में उस वक्त सवाल उठाए थे। और यही नहीं, जो ओक ने क्रिश्चियनिटी को कृष्ण नीति और वेटिकन सिटी को वाटिका तक बताया था। तो ये आप देखिए कि हिंदुत्ववादी, कट्टर हिंदुत्ववादी इतिहास इतिहासकार थे। तो आप सभी समझ सकते हैं कि किस तरह का इतिहास लिखा होगा, क्योंकि आप लोगों को भली भांति मालूम है कि जब मुस्लिम कोई कट्टर मुस्लिम शासक इतिहासकार जब कहीं इतिहास लिखता है तो वो किस तरह का इतिहास लिखता है ये दुनिया जानती है। वो आप देखिए कि हिंदुओं के बारे में कहाँ लिखेगा, वो तो कहेगा कि यहाँ मस्जिद हमेशा थी और बाबर को बहुत अच्छा ठहराएगा। आप लोग अभी पाकिस्तान का इतिहास उठा के देखिए, पाकिस्तान में आप देखिए बाबर को महान बताया जाता है और हमारे देश में आप देखिए इतिहासकार जो भी लिखते हैं बाबर को एक कट्टर मुस्लिम शासक बताते हैं, अत्याचारी बताते हैं। फिर उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद हाईकोर्ट में बीजेपी के एक कार्यकर्ता ने ताजमहल को लेकर याचिका दायर की थी और इस याचिका में ताजमहल की जगह तेजो महालय से मंदिर होने का दावा किया गया और इस दावे के साथ ताजमहल के तहखाने में जो 22 कमरे हैं उनमें से 20 कमरे खोलने की मांग की गई। और याचिका दायर करने वाले बीजेपी के कार्यकर्ता रजनीश का कहना था कि ताजमहल की सच्चाई क्या है, क्या ये तेजो महालय है या मकबरा है। इसे भ्रम से पर्दा उठाने के लिए 20 कमरे खोलने जरूरी है ताकि सच्चाई दुनिया के सामने आ सके। और याचिका में कई किताबों का जिक्र करते हुए कहा गया कि 1212 में एडी में राजा परमार्दी देव ने तेजो महालय का निर्माण करवाया था। ये तेजो महालय बाद में विरासत के रूप में जयसिंह के राजा मानसिंह को मिला था। बाद में यही विरासत राजा जयसिंह को मिली और लेकिन कालांतर में शाहजहां ने इसे तोड़वाकर यहाँ मकबरा बनवा दिया था। और याचिका में दावा किया गया है कि किसी भी मुगल कोर्ट पेपर या मुगल वृत्तांत में औरंगजेब की कालखंड में ताजमहल का जिक्र नहीं है और यहाँ तक कि मुस्लिम महल शब्द का इस्तेमाल भी नहीं है। ये हकीकत है। देखिए कि जो ताजमहल जिस जगह पर बना हुआ है वो आप देखिए कि राजा मानसिंह की हुआ करती थी, जो राजा जयसिंह को मिली। लेकिन ऐसा माना जाता है, कई विद्वान कहते भी हैं कि ये तो आप देखिए कि उनके राज में रहा करते थे जयसिंह, और आप देखेंगे कि इन्हें जयसिंह को इस जगह की बदल बदले कई जगह और महल और बहुत सारी जमीन दी गई थी, अदला बदली एक तरह से की गई थी। अब क्या हकीकत है क्या हकीकत नहीं है ये तो आप लोग समझते रहिए। अभी इस पर ज़्यादा कुछ बोलना सही भी नहीं है। याचिका में इस बात पर भी सवाल उठाए गए कि मकबरा शाहजहां के समय का नहीं है। याचिका में कहा गया है कि औरंगजेब के समय साल सोलह सौ बावन में औरंगजेब ने मुमताज के मकबरे की मरम्मत के निर्देश दिए थे। औरंगजेब ने अपने निर्देशों में साफ कहा था कि मकबरे के हाल अच्छे नहीं हैं, कई जगहों पर दरारें पड़ चुकी हैं, तो कई जगहों से रिस रहा है, पानी रिस रहा है। ऐसे में सवाल उठता है कि अगर शाहजहां ने इसका निर्माण कराया तो औरंगजेब के कालखंड तक इतने कम समय में एक मकबरा जर्जर हालत में कैसे हो गया। और याचिका में यह भी कहा गया कि किसी भी कब्र को बनाने में 22 साल का वक्त नहीं लग सकता है, जबकि इसका निर्माण 1631 में शुरू हुआ और 1653 में पूरी तरह से बनकर तैयार हुआ। और इसके जो 20 कमरे बंद पड़े हुए हैं उनकी कहानी भी है। उनके बारे में ऐसा माना जाता है साल 1972 में ताजमहल के तहखाने के इन कमरों को बंद कर दिया गया, आम पर्यटकों का यहाँ प्रवेश प्रतिबंधित कर दिया गया और इनकी बजाय इसकी वजह को लेकर आम लोगों में भ्रम है। कुछ इतिहासकारों का कहना है कि 1980 के दशक में ताजमहल की इन दीवारों में दरार आ गई थी और आप देखेंगे इन कमरों से होकर मीनारों की ओर रास्ता जाता था और जिसकी वजह से कई लोग यहाँ से आत्महत्या जैसे कदम भी उठाते थे। और दीवारों और फर्श में आए कई दूसरे बदलाव की वजह से भी सुरक्षा कारणों से इस जो बंद कमरे पड़े हुए हैं इन्हें बंद कर दिया गया था। साल 2006 में इन कमरों की दीवारें काफ़ी जर्जर हुई थी, इसकी मरम्मत का काम किया गया और दीवारों में आई दरारों की पॉइंटिंग और प्लास्टर का काम भी किया गया। साथ ही सीलन से दीवारों को होने वाले नुकसान को लेकर भी संरक्षण के उपाय किए गए। फिर आप देखेंगे कि एएसआई का दावा भी कुछ देख लीजिए आप लोग। फरवरी 2018 में अठारह में एएसआई ने इस मामले को लेकर उत्तर प्रदेश के आगरा कोर्ट में एक एफिडेविट दायर किया था और क्या कहा था इसने, जिसमें एएसआई ने कहा था कि ताजमहल ताजमहल में तेजो महालय या शिव मंदिर होने का जो दावा है वो दावा है जो पूरी तरह से काल्पनिक दावा है। और एएसआई का कहना है कि ताजमहल में केवल सुरक्षा कारणों से ही नीचे के 20 कमरों को बंद कर दिया गया और एएसआई के एफिडेविट के हिसाब से ही सुप्रीम कोर्ट में ये तय किया है कि ताजमहल के किन हिस्सों को खोला जाए और किन को नहीं खोला जाए। अब आप लोग कहेंगे कि ए एएसआई क्या है, क्या एएसआई क्या है, क्योंकि इसकी बात भी होती रहती है। तो आप सभी जानते हैं कि एएसआई की अगर बात करें तो क्या है एएसआई, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग, सुने हो आप लोग, उसी की बात हो रही है। ये अठारह सौ इक्यासी में, अठारह सौ इकसठ में अलेक्जेंडर कनिंघम ने के समय इसकी स्थापना की गई थी, तो इसी की बात हो रही। तो इसे आप लोग सामान्य जानकारी के लिए ज़रूर इसके याद रखा करिएगा। और फिलहाल यही कहानी है। और आप देखिए कि जो इलाहाबाद हाईकोर्ट की लखनऊ बेंच ने जो टिप्पणी की हुई है, जो फटकार लगाई हुई है, उन्होंने इसे इस व्यक्ति पीआईएल दाखिल की हुई थी जिसने उससे कहा कि आप कल कहेंगे कि हमारे चैम्बर में घुसने की अनुमति दीजिए, तो क्या ऐसा भी करना पड़ेगा। और उसने कहा है देखिए आप लोग, आप पढ़िए लिखिए, सही जानकारी इकट्ठी करिए, आप पीएचडी करिए, इस पर रिसर्च करिए, उसके बाद आइए कुछ कहिए।
तो यही कहानी है फिलहाल, क्या बोल सकते हैं। आप लोग क्या सोचते हैं आप लोग बताइएगा, क्योंकि आप लोग आज़ाद हैं, आप अपने अपने जो भी राय है उसे रख सकते हैं, बता सकते हैं। कुछ आपके पास आंकड़े हों तो उन्हें भी बताइएगा, उन पर भी हम लोग देख लेंगे, उन्हें भी देख लेंगे, हमें भी कुछ जानकारी आपसे मिलेगी। फिलहाल आप लोग पढ़ते रहिए और इस तरह के विवाद चर्चा में रहते हैं तो उनके बारे में एक सामान्य जानकारी अपने पास ज़रूर रखा करिएगा। इनसे क्या रहता है कि आप लोगों की एग्जाम में, परीक्षा में क्वेश्चंस पूछे जाते रहते हैं, ठीक है।